एक्सेलेंसी एस्ट्लाम करिमो प्रजिडेंट आप दरीपब्लीक अप उज्वक्स्तान, संगय कारपरेशन और नाइशन के सभी नेतागाण, सभी उपस्तित नेतागाण, एक्सेलेंसीज, लगभग एक वर्ष पूर्व मैंने तासकन से सेंटरल एशन कंट्रीज की अपनी आतरा शुरू की थी, मुझे एक्सेलेंसी करिमवा और उजबेक लोगों का स्वांदार स्वागत अभी भी याद है, आपकी महवान नवाजी और इस मिटिंग के शांदार एर्रेंजमेंट्स पर मैं अन्य नेताओं के साथ एक्सेलेंसी करिमवा को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, पिछले वर्ष राष्ट्पती पूतिन के कुशल नेत्रूत्प में उफा समिट के दवरान भारत को एस्सीओ के पूर्ण सदसे के रूप में स्विकार किया गया था, भारत एस्सीओ ग्यापक सबंधों में यह एक लेंडमार्क है, आज हम मेमरेंडम आप अप्लिकेशन्स पर हत्ताक्षर करेंगे, इसी के साथ एस्सीओ में भारत की सदस्यता की अप्चारिक प्रक्रिया समापन के और आगे बढ़ेगी, यही नहीं भारत के इस ख्षेत्र में के साथ सद्यों पुराने समंधों को आगे बढ़ाते हुए मानवता का छठा भाग आज एस्सीओ परिवार का हिस्सा बन रहा है, भारत की सदस्यता के सपष्ट समर्दन के लिए मैं तथा पूरा भारत एस्सीओ के मेंबर स्टेट्स को और उसके लीडर्स के अत्यनत आभारी हैं, मैं बेलारूस का इस संस्ता में फर्स्ट टाइम अब्जरवर के रूप में स्वागत करता हूँ, एक्सलेंसीज, भारत इस छेत्र में नया नहीं है, आपके साथ हमारे सद्यों पुराने अईत्यासिक सबंध है, हम केवल भावगोली गुरूप से ही नहीं जुड़े हैं, बलकि हमारे समाच, सांस्कृति, खानपान और व्यापारिक सबंधों से समुरुद्ध हुए हैं, यही पुराने सम्मन्ध रश्या, चाइना और सेंट्रल एशिया कंट्रीज के साथ हमारे मोडन ये सबंधों का एक महत्वकून आधार है, भारत की स्थस्यों के सिमाएं पैसिफिक से यूरोप तक और आर्केटिक से इंडियन ओसक तक फैल जाएंगी, S.C.O. का बढ़ता परिवार 40 प्रतिशत से ज़्यादा मानवता और एक बिलियन से ज़्यादा युवाओं का प्रतिनिदित्व करेगा, S.C.O. में भारत ऐसे सिधानतों को लेकर आएगा, जो S.C.O. की फिलोसाफी से लए में होगा, Eurasian Landmass के साथ तो भारत के समन सदेव काफी अच्छे रहे हैं, साथ ही साथ, एसिया, पैसिफिक में स्थिर्ता, सुरक्षा तदा, खुशाली के उद्ध्योशों का भी हम समर्थन करते हैं, एक्सलेंसीज, निसंदे, S.C.O. से भारत को एनरजी, नेचरल रिसोर्सीज और इंडस्री में लाब मिलेगा, लेकिन बढ़ले में भारत के आर्थिक उन्नती और विशाल मार्केट भी S.C.O. रीजन के आर्थिक विकास के लिए लाबकारी सिद्ध होगा, मुझे विश्वास है कि ट्रेड, इन्वेस्टमेंट, इन्फरमेशन और कम्मिनिकेशन टेकनलोजी, स्पेस, साइन्स एंड टेकनलोजी, एग्रिकल्चर, हेल्थ केर, स्माल एंड मीडियम स्केल इंडस्रीज, मैं भारत की शम्ताओं से S.C.O. एकानमिक को काफी फायदा म मिलेगा, हम S.C.O. ख्षेत्र में Human Resources और Institutional Capacities के विकास पर भी काम करने को तयार है, हमारी प्रात्मिक्ताएं समान है, इसलिए हमारे विकास के अनुभ़वों को आप अपनी National Needs के अनुरुप पाएंगे, Excellencies, 21 सदी का Inter-Dependent World आर्थिक अवसरों से भरा हुआ है, किल्तो इसमें Geopolitical Complexities और अनेग Security Challenges भी है, इसी कारण हमारी आर्थिक सम्रुदी के लिए इस खेत्र के देशों का एक दूसरे से जुड़ा होना बहुत ही जरूरी है, लेकिन मात्र फुजिकल कनेक्टिविटी ही परियाप्त नहीं होगी, हम SEO देशों के बीच, Goods, Services, Capital and Human Resources के सहज मूमेंट को सुनिशित करना होगा, लेकिन केवल यही काफी नहीं होगा, SEO खेत्र का, रेज, रोड और एर लिंक के जरिये से दुनिया के साथ जुड़ना भी आवशक है, यह स्पस्ट है कि, SEO में, ट्रेड, ट्रांस्पोर्ट, एनर्जी, डिजिटल और पीपल टू पीपल लिंक्स बनाने में, भारत एक प्रोड़क्टिव पार्टनर सिद्ध होगा, भारत का, इंटरनेशनल नौर्थ साउट ट्रांस्पोर्ट कोरिडोर, चावाहर एग्रिमेंट और अजगाबाद एग्रिमेंट से जुड़ने का नेड़ने, इसी इच्छा और इरादा का प्रतीफ है, एक्सलेंसीज, एसीओ में भारत की सदस्यता खुशाली का रास्ता वनेगी है, साथी साथ यह सुरक्षा भी सूनिश्चित करेगी है, इस खुशेत्र में नफरत, हिंसा और आतंकवाद की रेडिकल आइडियोलोजिस के खिलाप लड़ाई हमारा सांजा उद्देश्ट है, हम इसमें SEO कंट्रीज के साथ एक जूठ होकर काम करेंगे, और आतंकवाद से लड़ने में जीरो टॉलरंस और एक कॉम्प्रिहेंसिव एप्रोच को बनाएंगे, इसी उद्देश की पुर्ति के लिए स्थीर, स्वाथंत्र और शांत अफगानिस्तान न केवल हर अफगानिक की इच्छा है, बलकि इससे S.C.O. रिजन को भी सुरक्षा और स्थीर्टा मिलेगी, अंत में, मिश्चर टेर्मेन, भारत की S.C.O. में सरस्थिता S.C.O. को एक ऐसा ख्षेत्र बनाने में मददगार सिद्ध होगी, जो कि विश्व के आर्थिक विकास में महत्मप्रून भूमिका निभाएगा, जो कि आंतरी ग्रूप से सुरक्षित और स्थीर होगा, और जो पूरे विश्व से मजबूतिक से कनेक्टेड होगा. एक्सलेंसीज, अगले साल हम अस्ता नाम की S.C.O. मिटिंग में इक्वल पार्टर्स के रुप में भाग लेने के लिए उत्सुख हैं। कि विश्व किस्तान को उनकी अध्यक्ता में होने वाली S.C.O. की 2017 की समीट की सबलता के लिए मेरी शुब कामनाये हैं। मैं उन रिपबलिक और रिपबलिक अव उजवेकिस्तान की सरकार की मेजमारी का धनिवाद करता हूं। और आज इस सफल मिटिंग में के आउजन के लिए एक्सलेंसी करीमाओं को रुदे से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं। धनिवाद।